बच्चों, आज हम लोग Class 7 रेनबो का Lesson 9 पढ़ेंगे, जिसका नाम है The Swing. यह एक पोएम है और एक बहुत ही अच्छी पोएम है और इससे हमको बहुत कुछ सीखने को मिलता है हमारे लाइफ से रिलेटेड, और उसके साथ-साथ इस चैप्टर का हम लोग हिंदी अनुवाद सीखेंगे। तो चलो हम लोग इसका हिंदी अनुवाद सीखते हैं। सबसे पहले जानते हैं The Swing का मतलब। स्विंग का मतलब होता है बच्चों झूला। झूला को इंग्लिश में कहते हैं स्विंग। और अब हम लोग इसका हिंदी अनुवाद सीखते हैं। How do you like to go up in a swing, up in the air so blue, oh I do think it's the pleasantest thing ever a child can do. मतलब how do you like to go up in a swing, यानी कि हमको स्विंग में, झूले में ऊपर जाना कितना अच्छा लगता है। Up in the air so blue, up in the air यानी कि ऊपर हवा में, सो ब्लू कितना नीला है, सब कुछ कितना नीला है आसमान में। ओह I do think it is the pleasantest thing, अरे मैं सोचता हूँ कि यह सबसे ज़्यादा सुहावनी चीज़ है, सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ है। Ever a child can do, जो कि एक बच्चा कर सकता है, उसके लिए यह सबसे ज़्यादा सुहावनी चीज़ है। यानी कि चारों लाइन का मतलब ये हुआ कि जब हम हवा में ऊपर जाते हैं तो ऊपर हमको कितना नीला नीला दिखाई देता है, और उसके साथ यह जो एक बच्चा कर सकता है, यानी कि ज़िंदगी का सबसे खुशनुमा चीज़ ये है। Up in the air and over the wall till I can see so wide, rivers and trees and cattle and all over the countryside. Up in the air and over the wall, यानी कि ऊपर जब हम वाल से यानी कि दीवारों से ऊपर जब हम जाते हैं झूले में, till I can see so wide, तो ऊपर हमको जाने पर कितना खुला खुला सा, कितना वाइड, कितना विस्तृत संसार दिखता है। Rivers and trees and cattle and all, और ऊपर से हमको क्या क्या दिखता है? रिवर दिखती है यानी कि नदी दिखती है, ट्रीज यानी कि पेड़ दिखते हैं, कैटल यानी कि जानवर दिखते हैं, एंड ऑल, और ऐसी बहुत सारी चीजें दिखती हैं जब हम स्विंग में दीवारों से ऊपर जाते हैं। ओवर the country side यानी कि गांव में, यानी कि जब हम गांव में झूला झूलते हैं और दीवारों से ऊपर झूलते हुए जाते हैं तो हमको बहुत सारी चीज़ें जिसमें नदियां दिखती हैं, हरियाली दिखती है, पेड़ पौधे दिखते हैं और बहुत सारे जानवर दिखते हैं। Till I look down the garden green, down on the roof so brown, Up in the air I go flying again, up in the air and down, यानी कि till I look down the garden green. जब मैं नीचे देखता हूँ तो गार्डन जो है, बागीचा जो है, कितना ग्रीन ग्रीन हरा हरा दिखता है। Down on the roof so brown, और जब मैं ऊपर से छत के ऊपर देखता हूँ तो जो छत की फर्श है वह कितनी ब्राउन यानी कितनी भूरी दिखती है। Up in the air I go flying again, यानी कि ऊपर मैं फिर से उड़ते हुए जाता हूँ। Up in the air and down, और फिर से मैं हवा से नीचे आता हूँ। तो बच्चों, इस पोएम को लिखा है रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन ने, और ये पोएम हमको सीख देती है कि हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे ही उतार चढ़ाव आते रहते हैं। कभी खुशी के पल होते हैं और कभी गम के पल होते हैं। जब हम ऊपर जाते हैं तो वो खुशी का पल है और गम का पल नीचे आने को कहा गया है। तो इससे हमको यही सीख मिलती है कि दोनों खुशी और गम के पल आते जाते रहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये पोएम आपको अच्छी लगी, और अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, और चैप्टर के लास्ट में कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं तो आप इसको अपनी कॉपी में लिखकर याद करने की कोशिश करेंगे। आगे आने वाले चैप्टर के भी वीडियो इस चैनल पर आते रहेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Bye bye, thank you.